ओ जिकना है तेरा उतना है मेरा सूरज है तेरा मेरा सवेरा हमेजा से भी ज्यादा है प्यारा ये हिंदुस्ता हमारा हिंदुस्ता हमारा अदाब नाजरीन मैहुत्रिदी ब्रमन हिंदुस्ता हमारा में आपका इस्तक्बाल है हिंदुस्ता हमारा यानि मुल्क के मुसल्मानों की अपनी बुलंद आवाज इस अपते हम अपने पिटारे में लेकर आए हैं बहुत कुछ खास नाजरीन मैहू साइमा मेरा भी अदाब कबोल करें मुसल्मानों की आवास को बुलंद कर उनकी बात और उनके जजबास से दुनिया को रुबरू कराना ही हमारे शो का मकसद है क्योंके हमने सुनी है उन खामोश लबो की चुपदासना उन्हें दोस्त मिलता है तो उनके होसलों को पर लग जाते हैं तो आईए अब हिंदुस्ता हमारा के इस अनोखे सफर का आखास करते हैं अबाम से आज के एपिसोड में हम पेश कर रहे हैं गयूर की कहानी ये कहानी आप हम सभी की तो है मुर्जाए हुए चेहरे पर दस्तक देती हैं जुर्या गयूर के उस सफर की गवाँ है जिसने इन्हें अपना घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया था गाओं में बेरोजगारी और तंगाली से परेशान गयूर रोजगार की तलाश में 25 साल पहले उत्तर प्रदेश के बदाईउं से दिल्ली आया था बच्चों की परवरिश, बीमार बीवी का इलाज और ना जाने कितनी जिम्मेदारियां थी उसके कंधों पर लेकिन दिल्ली आने के बाद भी उसकी मुश्किलें कम नहीं हुई हाथ में उनर होने के बाद भी गयूर को बेरोजगारी के एक लंबे दोर से गुजरना पड़ा गयूर का मानना है कि नौकरी में रुकावट की वज़े थी उसका मुशलमान होना मजभ के नाम की वज़े से हमारे नाम की वज़े से ही हमें नौकरी नहीं मिलती गयूर को सिर्फ रोजगार हासिल करने के लिए ही नहीं बलकि उसकी बीबी के इलाज के वक्त भी मजहबी तासुप का शिकार होना पड़ा गयूर उस पल को आज भी कोस्ता है जब बहतर इलाज नहीं मिल पाने की वज़े से उसकी शरीके हयाद इस दुनिया से रुकसत हो गई जब मेरी पत्मी बीमार थी और वो किड्नी पेशेंट थी और उसके इलाज के लिए जादे पैसों की दरूवत थी सितम जरीफी ये है कि जिन हालाद का सामना गयूर ने किया आज उनके बच्चों को भी उसे इमत्हान से गुजरना पड़ रहा है बच्चों के तालीम और रोजगार के लिए बैंक से कर्ज लेने की जरूरत महसूस हुई लेकिन बैंक वालों को कमीशन ही देने की सूरत में लोन नहीं मिल सका महदूद वसायल और किसी की मदद नहीं मिलने की सूरत में ठाख खार कर गयूर आज अपने बच्चों के साथ मिलकर छोटा सा कारूबार कर रहा है और वह कोशिश कर रहा है अपने जिंदगी को खुशहाल बनाने की उस दर्द को भुलाने की जो वक्त ने उसे दिये थे गयूर की दास्ता बयानी के बाद अब वक्त है हमारी बात का हमारी बात यानि दुनिया जहां की खबरों को आपके नजरिये से देखने की कोशिश अलीगण मुसलिम युनिवस्टी का महौल इन दिनों बदला बदला सा नजर आ रहा है वजह युनिवस्टी में आए नए वाइस चांसलर और युनिवस्टी को नंबर वन बनाने का उनका एलान है युनिवस्टी के तलबा से लेकर एम्यू से लगाओ रखने वाले लोगों के अंदर इन दिनों एक नई उमीद नजर आ रही है इस अजीम इदारे की जिम्मेदारी नए वाइस चांसलर के समालने के बाद उनके खैर मकदम का सिलसिला भी जारी है दारुल हुकुमत दिल्ली में भी नए वीसी को दिये गए इस तकबालिया में अलिगर से तालीम हासिल कर चुकी शक्सियात ने उनको कई नसीहते दे राली खुदा के लिए आप से यह दर्खास करेंगे कि बिलकुल यह परवाना कीज़े और ना इन लोगों को किसी को कोई डैरेक्ट कोई काम होता है ना कोई दाखले कराने होते हैं आज की जनरेशन सब बहर जा रही है जादा तर हाला की पिछले दिनों युनिवस्टी का महौल भले तल्खी भरा रहा हो लेकिन नए वीसी का मानना है कि जल्द ही हालात पर काबू पा लिया जाएगा और युनिवस्टी नंबर एक के मकाम तक पहुँचेगी एम्यू से तालीम पाचु के स्टूडेंट युनिवस्टी के मौजूदा हालास से बेहद गम्जदा नजर आते हैं जब अलीगर से निकलते थे तो अलीगर के ओल्डवाइस का दिल अलीगर के साथ धड़कता और उसके साथ चलता है जब अलीगर की ये फिज़ा यहां तक पहुँच गई कि टीचर और लड़कों ने अलीगर को एक ऐसी तर्शकाव में तबदील कर दिया जहां इमारतें जलाई जाने लगे हैं उन्हें इस बात का बेहद मलाल है कि युनिवस्टी का महौल अब पहले जैसा नहीं रहा और ना उसके आबो हवा में वो मिठास है जो पहले कभी हुआ करती थी आलम ये है कि अब पहले जैसे टीचर की भी कमी है जो इस्टूडेंट को बेहतर तर्बियत दे सकें नए वाइस चांसलर की बातों से लोगों को एक उमीद नज़रा रही है उमीद इस बात की कि आए दिन होने वाले तनाव पर अब काबू पाया जा सकेगा साथ ही तालीम और तर्बियत के लिए मशूर ये इदारा फिर से नया मकाम हासिल कर सकेगा हमारी बात के बात अब वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का पर आप कहीं मत जाईगा क्योंकि ब्रेक के बाद हम पेश करने वाले हैं मकाम मकाम यानि दास्ता बयानी वैसे लोगों की जो अपनी जिन्दगी की दरो दिबार पर चस्पा कर देते हैं कुछ ऐसी तस्बीरें जो देखने वालों के मन में ना सिर्फ एक नया होसला भरती है बलकि उन्ही जीने का एक नया मकसद भी देती है मकाम में हम आज आपको दिखाएंगे मुल्क की जाने माने हस्ती मुहतरमा सैदा सैदेन हमीत की जिन्दगी के हासिल मकाम की असली तस्पीर पर इसके लिए आपको करना होगा तोड़ा सा इंतजार हम लोट कर आते हैं पल दो पल में महज 9 साल के उमर में ही एक किताब लिखने की सलाहियत रखने वाली लड़की की जहानत का अंदाजा बखू भी लगाया जा सकता है कश्मीर के एक रोशन खयाल घराने में पैदा हुई सैदा हमीत चार बहनों में सबसे छोटी और जहीं थी सबसे क्यारा इंदुस्ताहारा इंदुस्ताहारा इंदुस्ताहारा